अभी भी बहुत अनींद में हो और रस्ते में हमारा पच्का अल्रेडी हो गया है, ओवर स्पेडिंग में गाड़ी पकड़ी गई और 500 रुपे का चलान जा चुका है तो आप लोग बने रही है ब्लॉग में और देखिए कि प्रॉब्लम है क्या आखिर सब्सक्रवाई है सो हलो एब्रीवान, वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल रेखा की दुनिया तो इस ब्लॉग की शुरुआत यहां से ही हो रहे है, पिछला ब्लॉग को अपलोड हो गया है आप लोगों को ने देख भी लिया होगा, खाटो शाम जी जाने का जानक से मेरा प्रोग्राम बन लिया था और अभी हम लोग घर वापस जा रहे हैं, शकल बिलकुल उत्री हुई है, नेंद अच्छे से पूरी नहीं हुई है और अभी भी बहुत नेंद में हो और रस्ते में हमारा पच्छा अल्रेडी हो गया है, ओवर स्वेडिंग में गाड़ी पकड़ी गई और 500 रुपे का चलान जा चुका है तो आप गाड़ी थीरे थीरे चल गई है, शाम के बच गया है, छे है, साड़ी छे और साड़ी छे बच गया है, और ट्राफिक बुलगाओं में भेंकर हो गया होगा, तो हम लोग रुक गए हैं चाय पानी सीने के लिए, अब मैं तो चाय नहीं दी दी, लेकिन सब उतरे हैं, तो मुझे उतरना ही था, क्योंकि थोड़ा सा बाहर घूम लेंगे, तो वो अच अब लोग जल्दी से मॉनिटाइज करा दो, मैं माई को एक सब खरीद लोगी, जोग सबाई, तो बस, अब हम लोग यहां चाय वाई पीते हैं, और उसके बाद निकलेंगे, तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, और दीखे, आज के ब्लॉग में और क्या-क्या आता है बहुत अच्छी चीजे थी, जो मिस हो गई, क्योंकि मैं थोड़ी से छपकी ले चुकी थी, और देखे, आज मैंने अपना ये परल वाला सेट पहना है, क्योंकि मैं पहली बार खाटु शैम जी जा रही थी, विनकी राजस्थान में मैंने फर्स टाइम पैर रखा था, और बहुत अच्छा लगा जा करके, और मेरा सबसे बड़ा ये था कि, गोल्ड बॉल नई पैन के जाना यार, तो मैंने ये ही, पूरा पूर्ट कारी भी डाला, और आ गई हूँ, और ये सूट आप लोगों वो कैसा लगा, ये भी बताईएगा, चलिए, चाय पीते हैं, फिर ब्लॉग को आगे बढ़ते हैं, तो पने रहे हैं व्लॉग पे, और ब्लॉग को लाइक जरूर कर दीजेगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा, और ये देखिए, डावे के बाहर में मैं हूँ, ये डावे के पास और आवर के बाहर में देखिये क्या खड़ी है तो हम पहुंच गया है गुर्गाओं और बहुत ही जल्द हम पहुंचने वाले हैं अपने घर बारिश हलकी हलकी हो रही थी गुर्गाओं में लेकिन नहीं हो रही थी तो मैं आगई हूं भर कि अगर और नहादो ली रहा है लडो को पाल जी पो तो अ हुँआ जानक गउस लगाधी है और मैं बना रहे हूं विर्टिनर तो आपको दिख ग ठाल're नेटेसे, इसक बभी आली और आलोबिय की सब्जु आली जो को सब्दी कि बोल सब्गत्यों स मुद्धा, विदो रिमाई लोगael, घृटेरहां चॉल और बन गषाभी की налबिया सब्दोर रखनगाने जिसके घृधियो सब्दी की आते शोब वहस लिती हमें Congressman यह बन ज़ब है नहीं बन चुका है डाल और चावल तो यह देखेए में अभी यह भी डाल को तड़का दिया है जीरा से तटका दिया है, चावल इनीग टेवल पे लगा दिया है, तो बस ये सबजी होगी और हम डिनर करेंगे, मैं तो नहीं कह contam'गी तो कि ये भी डिनर करेंगे तो मैं ये तो नहीं कहूंगी कि मैं बहुत ठक गई हूँ मैं ठक नहीं गई हूँ मैं दो दिनों से सही से सू नहीं पाई हूँ जैनमास्टमी के दिन भी कुछ ऐसा हुआ कि पूरा मूड खराब होना नहीं कहूंगी दिल तूटा है और उसके लिए मैं अलग से वीडियो बन और उसके बाद कल जाना ही था मतलब आज जाना ही था मुझे तो कल रात में जल्दी उठना भी पड़ा क्यूंकि अगर मैं चार बजे निकल चुकी थी तो आप लोग सोच सकते हैं कि निकलने से पहले उठकर के हम लोग खाना खुद से लेके गए थे तो खाना बनाना और रे मतलब मैं इतने दिन से ना मतलब एक इनसान है जो डेली मुझे शाम बाबा की फोटो भीजा करते थे और मैं डेली हाथ जोड़ती थी और कुछ दिन से ऐसा हुआ था कि मैं बोलने लगी थी कि बाबा मुझे बुला लो अपने पास कब मुझे बुला होगे कब मुझे बु बोलते थे कि खाटो शाम जी बुलाते नहीं है, खुद लेने आ जाते हैं, और ये बिल्कुल सच हुआ मेरे साथ, मेरा मन बिल्कुल ठीक नहीं था, मैं तपेद भी ठीक नहीं थी मेरी, थोड़ा मेडिसीन नहीं ले रही थी, तो उसके वज़े से बॉडी में भी कुछ प्र प्लीज बान जाओ, मैं सारा मेंटेन कर लूँगी, सारी चीज़े मैनेज कर लूँगी, और उन्होंने भी बना नहीं किया, मैं दर्सन करके आ गई, मुझे बहुत अच्छा लगा, पर कुछ चीज़ें हैं, जो मुझे डिसकस करनी हैं आज आप लगों से, और एक बड़ी पती देव को डिनर करा देती हूं, और फिर मैं डिसकस करूँगी, बहुत इंपॉर्टन चीज है, यह हर लड़की को ध्यान रखने चाहिए आज के डेट में, तो वो डिसकसिन मुझे करना है आज आप लोगों से, और इस वीडियो को ना बिल्कुल स्किप मत कीचेगा, प प्रूफ के साथ चीजे रखूंगी, और बहुत, और ऐसा कुछ नहीं है, यह कोई विमन कार्ड या सिंपथी कार्ड या फिर इमोशनल कार्ड, ऐसा कुछ नहीं है, यह सचाई है, जो हर लड़की जेलती है, मैं तो फिर भी, मैं अपने आपको लड़की नहीं कह रही हूं मैं फिर भी उमर दराज हूँ, एक 40 प्लस लेडी उमर दराज ही मानी जाती है, और अगर मैं ऐसी प्रॉब्लम्स को फेज करती हूँ, तो आज कल हमारी जो लड़किया हैं, वो कितना फेज करती होंगी, इस कारण से आज मैं यह वीडियो बना रही हूँ, यह चीजे बहु नहीं सोचा कि मैंने मेक अप नहीं किया है, मैंने फेस वाश कर लिया है, मैंने लिपस्टिक नहीं रगाई है, तो मैं वीडियो ना बनाओ, मतलब आज आप मानोगे नहीं, मेरे में अंदर इतना गुस्ता आ गया है, कि मुझे यह वीडियो आज बनाना ही है, और कल के आप लोगों से मिलती हूँ और फिर मैं बताती हूँ प्रॉब्लम क्या है और मैं क्यों इस वीडियो को बना रही हूँ तो आप लोग बने रहे है बलाग में और देखिए कि प्रॉब्लम है क्या आखिर तो हंजी, डिनर दे दिया मैंने पति देप को और problem क्या है मैं आपको बताती है आज कल कुछ लड़कों में ये problem आ गई है कि social media पे उनको लड़की बनके बात करना है और लड़की बनके बात करना है आप लड़की हो, मैं अगर अपनी case को लूँ मैं लड़की हो, मैं social media पे अपने videos के link डालती हूँ मेरी पूरी पूरी वीडियो आती है तो कहीं से भी कोई भी देखना चाहे कि ये कौन है तो पता चल सकता है पूरी एक्टिविटी होती है मेरी डिली लाइफ होती है उसमें मैं क्या करती हूँ, नहीं करती हूँ सब कुछ उसमें डला हुआ है और सब कुछ वीडियो में जाता है तो हुआ यूँ कि अभी मैंने एक Facebook अकाउंट बनाया और Facebook अकाउंट बनाया और मैंने उसको प्रमोट करना शुरू किया है तो मुझे लगा था कि मैं महिलाओं को जोड़ूंगे इस ग्रूप में मुझे नहीं पता था कि उसमें वो महिलाओं भी आ गए जिनको अपने पुरुष होने पर प्रॉब्लम है जो अपनी मा बहन की फोटो लगा के आ जाते हैं और आपसे वो पूछते हैं आप बॉय हो वो खुद बॉय हैं इसलिए वो आपसे पूछते हैं बॉय है और कुछ लोग आपसे पूछते भी नहीं हैं लड़की बनके ही आपसे बात कर रहे होते हैं आपसे दोस्ती करते हैं आपकी फोटोस मांगते हैं तो ऐसे महिलाओं से साबधान रहें बहुत जरूरी है मेरे साथ आज के डेट में ही हुआ है ये चीज़ और आज मेरे में इतनी हिम्मत हो गई है कि मैं ये बोल रहे हूँ मेरे से पूछा जाता है कि आप बॉय हो मैंने बोला जी नहीं मैं बॉय नहीं हूँ मैं एक लेडी हूँ मैं एक पॉलिटीशन हूँ मैं एक यूटूबर हूँ और यह रहा मेरे वीडियो का लिंक, आप चाहे तो यहां जाके देख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, और मेरा डेली लाइफ आप देखिए, तो ऐसे कंडिशन में ऐसे अकाउंट वाले आपकी फोटो मांगते हैं, भाई जब आपको पूरी वीडियो के लिंक मि ऐसे लोगों की भायरमार है, और मुझे लगता है कि आजकल आपके पस लड़कियों के अकाउंट आए, तो आप सतर खो जाओ, कम से कम लड़के खुल के दिखा तो रहें कि वो लड़के हैं, आप फ्रेंट रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने से पहले आप समझते तो हो, कि ह हाँ वो लड़के हैं, उनसे सापधन रहने की इतनी जरूरत नहीं है, जितनी कि इन छुपे हुए मर्दों से है, जिनको अपने मर्दानगी पे शरम आ रही है, कि वो मर्द हैं और वो औरत बन के औरत से बात कर रहे हैं, उनमें इतनी भी शरम नहीं है, आप अगर करेंगे, मैं आपको स्क्रीन शॉट लगा के दूँगी, मैं फेक नहीं कर रही हूँ, वीडियो को हाइप देने के लिए, टी आरपी के लिए और यह चीजों के लिए नहीं कर रही हूँ, मैं स्क्रीन शॉट दे सकती हूँ, पूरी चैट की, तो लड़कियों से मैं पूटल केस है वो, और ऐसी चीजे जरूरी नहीं है कि आपके लाइफ में फिजिकली हो, मैंने जब उस अकाउंट पे ये बोला, कि अगर आप बोई हो ना, तो सतर्क हो जाओ, क्योंकि मैं रिपोर्ट करूँगी, तो मैं उसको रिपोर्ट करती, उससे पहले उसने लिखक दाला, चल, निकल, और मुझे ब्लॉक मारा है, मैंने उसको फिर भी रिपोर्ट किया और मैं रिपोर्ट करूँगी, हैरस्मेंट पे, कोई और रीजन दूँगी ही नहीं, मैं दो अकाउँट को अभी तक ब्लॉक मार चुकी हूँ, रिपोर्ट कर चुकी हूँ, ब्लॉक न messenger में मेरे पास आया मैं report करूँगी harassment से क्योंकि ऐसे लोगों के chat से ही आपको समझ आ जाता है मुझे एक से दो line में समझ में आ गया था कि ये lady नहीं है तो ऐसे account वाले सापधान हो जाए ये video facebook पे भी जाएगा और ये video youtube पे भी जाएगा तो इस video को मैं अभी यहीं क्योंकि मैं इंसान हूँ और पूरे दिन travel किया है तो जहिर सी भात है कि मैं ठकी हूँ और कल आपको ये video मिल जाएगा देखने के लिए जब आप ये देख रहे होंगे video तो 29 अगस्त हो रहा होगा 28 के रात को मैं इस video को शूट कर रही हूँ और अभी बच रहा है 11 तो मेरे अंदर इतना कुछ चल रहा था जो मुझे आप शेयर करना था मेरे जो भी सब्सक्राइबर है या जो मेरे सब्सक्राइबर नहीं भी है और मेरे इस video को देख रहे अपने घर में बहन बेटियो को सतर्प कर दे कि महिला की रिक्वेस्ट भी वह बहुत सोच समझ के एक्सेप्ट करें मैंने जो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट किया था उसमें शायद उस बंदे ने अपनी मा की फोटो लगाई हुई थी और इस वज़े से मैंने एक्सेप्ट किया था अगर कोई मुझे बोले कि एक्सेप्ट ही क्यों किया दिखी थी वो मुझे ऐसी फोटो दि और मैं आपसे मिलती हूं कल सुबह गुड नाइट तो आज ब्रेक्फस्ट में बन रहा है पाउ भाजी भाजी मैंने आत्मी बना लिया था और अब इसको मैं रेडी कर रही हूं पाउबाजी की पूरी वीडियो मेरे चैनल घर के खाना अफीशल पर पड़ा हुआ है अगर आप लोग चाहिए तो वहां से जाके देख करते हैं और यह देखे यह मैं देखे हैं यह हुआ तो किसी कारण से यह वीडियो मैं कल आप लोगों को नहीं दे पाई और आज मैं इस को अपलोड कर रही हूँ तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा सतर्क रहे है सुरक्षित रहे है थैंक यू सू मच फॉर वाचिंग रीखा की दुनिया बाबाई सब्सक्राइब भला तुनिया बाबाईब सब्सक्राइब